ऐनखाव मंडी में ये गाय सेल आउट हुई है, तो पूरी डिटेल में जानकारी देंगे कितने में बिकी है और क्या प्राइस किया जा रहा था इसका। तो चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और पास में बेल आइकन की घंटी को भी ज़रूर दबा लें ताकि आने वाले नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। कुछ भैंस का भी डिटेल देना चाहूँगा इस वीडियो में, तो वीडियो को अंत तक देखें। सबसे पहले इस गाय का ही डिटेल देना चाहेंगे। दांत में मिली हुई है और इसके नीचे जो मिल्किंग कैपेसिटी बताई गई है वो दोनों समय का 12 लीटर बताया गया है। डिमांड 46,000 किया गया था और जो कि ये गाय मात्र 38,000 में बिकी है। अड़तीस हज़ार रुपये में इस मंडी में सेल हुई है। बच्चा इसके नीचे मेल है। तो एक बार अडर क्वालिटी भी इसका कवर करना चाहेंगे ताकि आप लोगों को थनों की बनावट समझ में आ जाए। 12 लीटर वाकई में दूध करेगी या नहीं करेगी ये कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं। तो देख सकते हैं यहाँ पर चेक किया जा रहा है दूध वगैरह। तो थन काफ़ी बढ़िया बना कर रखी है और देख सकते हैं थनों की बनावट। बच्चा मेल है, बाछा बच्चा। मेरे हिसाब से दोनों टाइम में इसे साढ़े नौ नौ लीटर दूध करना चाहिए। और एक बार और थन दिखाना चाहेंगे, देख सकते हैं। तो ये गाय की थन की बनावट है और 38,000 में बिकी ये गाय आज की मंडी में। 12 लीटर दूध की कैपेसिटी बताई गई है। तो चलिए अब कुछ भैंस का भी डिटेल दे दूं। आज की मंडी में भैंस भी उपलब्ध थी कुछ, तो मैंने सोचा भैंसों का भी बहुत सारे भाई डिमांड करते हैं कि सर वीडियो भैंस का भी बनाया जाए, तो कुछ भैंस का वीडियो कवर करना चाहेंगे, बने रहें। और ये भैंस दांत में मिल चुकी है, इसका अडर क्वालिटी कवर करना चाहेंगे। काफ़ी बढ़िया हाइट लेंथ में ये भैंस है और थनों की बनावट देख सकते हैं। इस भैंस को बाहर निकालने के लिए भी कहा गया है ताकि थोड़ा सा और थन की बनावट आप लोगों को अच्छे से समझ में आ सके। तो भैंस वैसे मुझे काफ़ी बढ़िया लग रहा है, तो जानेंगे इसका प्राइस भी और दूध की कैपेसिटी भी। तो भैंस को बाहर निकाला जा रहा है, थनों की बनावट देख सकते हैं। भैंस वैसे देखने में ठीक ठाक है, कद काठी भी काफ़ी बढ़िया है। तो दांत में मिल चुकी है ये भैंस और इसके नीचे जो दूध की कैपेसिटी बताई जा रही है वो दोनों समय का 12 लीटर बताया जा रहा है। और डिमांड की अगर बात की जाए तो 98,000 इसका डिमांड रखा गया है, अंठानवे हज़ार रुपया। बच्चा मेल है। तो भैंसों का तो रेट सुनकर ही मुझे पता नहीं क्या हो जाता है, इतना डिमांड क्यों किया जाता है, आप लोग कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं। चलिए यहाँ पर भी एक भैंस देखने को मिली, तो इसका भी कुछ डिटेल दे दूं आपको। भैंस बहुत ज़्यादा प्राइस सुनने को मिलता है भैंसों का, तो बहुत सारे लोग तो ऐसा सोचेंगे कि सर इतना रेट क्यों और कैसे, कमेंट करके बोलेंगे, लेकिन भैंसों का हर मंडी में यही रेट है। तो जो भी इसका डिटेल है वो देना चाहूँगा। दांत में ये भैंस मिली हुई है और इसके नीचे जो दूध की कैपेसिटी बताई जा रही है वो दोनों समय का साढ़े दस लीटर बताया गया है और डिमांड 86,000 इस भैंस का रखा गया है। छियासी हज़ार रुपये इस भैंस का डिमांड किया जा रहा है। थनों की बनावट देख सकते हैं, साढ़े दस लीटर मिल्किंग दोनों समय का बताया जा रहा है और बच्चा इसके नीचे भी मेल है।
जो कि काड़ा बच्चा है। तो 86,000 और साढ़े दस लीटर दूध की कैपेसिटी, तो कम ज़्यादा करके मिल जाएगा मेरे हिसाब से। ये भैंस अगर आपको साठ हज़ार तक मिल जाती है, पैंसठ तक तो अच्छी है। चलिए इस भैंस का भी डिटेल दे दूं आपको। हालांकि भैंस बहुत ज़्यादा अभी मंडी में नहीं है तो इसीलिए बहुत ज़्यादा वीडियो भी लंबा नहीं करेंगे और ये भैंस का डिटेल देने के बाद फिर वीडियो को भी अंत करेंगे। तो ये भैंस भी दांत में मिली हुई है, कद काठी इसका भी काफ़ी बढ़िया है और लेंथ वगैरह भी ठीक ठाक है इस भैंस का। अडर क्वालिटी इस भैंस का भी कवर करना चाहेंगे एक बार। दांत में मिली हुई है और इसके नीचे जो दूध की कैपेसिटी है वो दोनों समय का 10 लीटर बताया जा रहा है। डिमांड की अगर बात की जाए तो इस भैंस का डिमांड 87,000 रखा गया है, सतासी हज़ार रुपया। बच्चा इसके नीचे फीमेल है, ये प्लस पॉइंट है। थनों की बनावट आप देख सकते हैं। तो 10 लीटर मिल्किंग इसके नीचे बताई जा रही है। तो यही थी आज की मंडी की जानकारी। मुझे उम्मीद है कि वीडियो और जानकारी पसंद आई होगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक एंड शेयर करना ना भूलें और चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें।